जैहिन आज हम लोग 385 कोविड केसिस के बीच में हैं उधांपूर आज 385 कोविड केसिस टच कर चुका है इसका मतलब यह हुआ कि इन्फेक्शन जो है वो उधांपूर में अच्छी तरहां से फैल चुकी है दो डेट्स कोविड थर्ड वेव में हम देख चुके हैं वैक्सिनेशन मास्किंग क्राउड मैनेजमेंट सब करके देखना पड़ेगा इकठा हमें वैक्सिनेशन बूस्टर डोज लगवानी हैं 15 से 18 साल के बच्चों का डोज लगना चाहिए हमें मास्क चहरे पर पहनना चा हम लोगों को क्राउड नहीं करने मैटाडोल्स में बसे में दुकानों में नहीं करने ये मैक्सिमम जंप है जो उधमपुर ने अभी तक देखा 136 केस एक दिन में आना बहुत ख़त्रे की बात है अगर 136 केस एक दिन में आ सकते हैं और हम लोगों ने इसी तरीके से भीड क करी तो ये नंबर डबल और तीन गुना होने में देर नहीं लगेगी पिछले चार दिनों में हम लोग एक एक सो देड़ डेड़ सो केसिस जो हैं वो टच करने की कगार पर आ चुके हैं बहुत सारा टूरिस्ट हमने पतनी टॉप में कोशिश करी है कंटेन करने की मेरी सभी से रिक्वेस्ट है कि कमस कम एक महीना टूरिजम के लिए बहुत मुश्किल है आप अगर कहीं बाहर घूमने जाना चाहते हैं प्लीज ऐसी जगाओं में मत जाएए जहां पर भीड है क्राउड मैनेजमेंट बहुत बड़ा की है अगर हम अपने आपको बचाना चाहते हैं कान असेंशल मुवमन्ट जो है वो नहीं होनी चाहिए हमारी यह दरखास्त है बड़ी विनम रविंती है कि शनीवार और रविवार को अगर आपको लगता है कि आपके आगे पीछे ऐसा कोई काम नहीं है जिससे की घर से निकलना जरूरी है मत निकलिए यह अपने आप पे कर्फियू लगाना बहुत जरूरी है मेरी सभी से रिक्वेस्ट है कि शनीवार और रविवार को घर में रहिए कोशिश करिए अपने आप पर यह कर्फियू लगाईए हम लोग पीक पर हैं इस समय और यह इंफेक्शन बहुत जल्दी डबल हो जाती है तीसरे वेव में यह देखा गया मेरी सबसे रिक्वेस्ट है दोहरा मास्क पहनना शुरू कर दीजिए हाथ दोहना और क्राउड को क्राउड से दूर रहना शुरू कर दीजिए हम लोग सेफ रहेंगे परिवार वाले सेफ रहेंगे तभी आगे के दिन हम लोग अच्छे से देख पाएंगे जै हैं-दे